सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमश्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत सुवागत करता हूँ टेक्टॉक्स की गुरुफिश एपिसोड में और लेके आया हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्निउस तो चलिए शुरू करते हैं दूस्तों कल तो हो गया कमाल यार उपने दिखाई अपने प्यार की टाकत ऐसी कि हमने कम्प्लीट कर लिया 50,000 लाइक्स का टार्गेट तो आज का जो टार्गेट है वो थोड़ा सा लाला जा रहा है मन में तो यहाँ पे दूस्तों बढ़ाते हैं थोड़ा सा अब यह ऐसे मैं आपको लगाना पड़ेगा थोड़ा एक्स्ट्रा जोर तो दिखते हैं कि आँजम वहाँ तक पहुँच पाते हैं या नहीं इसके अलावा यहाँ पे अभी फिलाल जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो दूस्तों मैं कर रहा हूँ दोपहर में आप सभी के लिए और यहाँ पर दुसरों पहला अपडेट है वो इनफेक्ट आइफोन 10 के लिए है जहाँ पर अभी अपडेट हो गई है गूगल मैप्स अप्लिकेशन तो वो अब आइफोन के पूरे बड़े स्क्रीन को ठीक से यूज़ कर पाएगी मतलब दिक्कत क्या है इफोन के साथ में आइफोन 10 में की जो स्क्रीन है वो बहुत ही कमाल का है लेकिन सभी अप्स जो है वो अभी कमपाटिबल नहीं है तो वहाँ पे आपको उपर नीचे एकदम ब्लैक प्लैक देखने को मिलता है जैसे कि फिलाल अगर जीमेल जो है वो भी ऐसे उपर नीचे से कट जाती है लेकिन यहाँ पे गूगल मैप्स जो है वो अपडेट हो चुका है तो एकदम फुल स्क्रीन को वो यूज़ करता है दिखने में काफी अच्छा होने वाला है आपके नए आइफोन 10 पे तो अगले अपडेट है वो निगल के आता है यार एक बहुत ही कमाल की न्यूज जो की आती है सैमसंग के W2018 फोन के लिए और यहाँ प दोस्तों यह जो एक क्लैमशल वाला फोन है इसमें जो कैमरा में अपरचर है वो F1.5 का है यह मैं बोगल बता चुका हूँ और यह है द अपरचर और यह शायद हमको Galaxy S9 में भी देखने को मिल पाएगा दोस्तों अगले अपडेट है वो निगल के आता है यहाँ पे बहुत ही इंट्रस्टिंग न्यूज जो की आती है SpaceX की तरफ से और यहाँ पे Mr. Musk हमको यह बोलते है कि भया जो रॉकेट जाने वाला है Mars पे व वो होगी Tesla की नई Roadster Car और आप इसके बारे में क्या सोचते हो मुझे बताना जरूर नीचे कॉमेंट्स में दोस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है यहाँ पे Sad News Blackberry के लिए हलांकि Blackberry के लिए Sad News अचल साद ही चलती है तो यहाँ पर दोस्तों Blackberry जो है वो पे करेग को लेके मतलब यह भी दोस्तों रिसर्च चल रही है बहुत सारी कि जो नया breakthrough होगा batteries में वो कौन सा होगा तो यहाँ पर रिसर्च निकल के आती दोस्तों magnesium batteries को लेके जो कि यह बताती है कि यहाँ पर जो charge holding capacity होगी वो ज्यादा होगी और इसकर दोस्तों ही जो batteries होगी वो safer हो और यहाँ पर दोस्तों यह जो news है यह भी आजकल बहुत ज़्यादा चल रही है और यह है बिसिकली 5G को लेके जहाँ पर दोस्तों Ericsson ने जो है वो दिखा दिया है बहुत यह कमाल का 5G network जो speed थी वो थी 5.7 Giga Byte पर सेकेंड Giga Byte 5.7 Giga Byte पर सेकेंड दोस्तों यह बहुत ही अलगी लेवल की चीज है अब ऐसे में आप उसको कैसा यूज करोगे कहां यूज करोगे वो एक अलग बात है लेकिन अगर ऐसा यूज करने को कभी मिल जाए तो आप मतलब बस Google पे कुछ लिखो बटन दबाओ और आपके स Profile बना सकते हैं आप देखते हैं कि आपके आस-पास वाली अरिया है भीया कौन-कौन है जो आपको पसंद करें जिसको आप पसंद करो तो यहां पर दोस्तों अभी जो है वो इसमें AI-based option आ गया है जो आपको recommend करेगा ऐसे Profiles जो आप शायद पसंद करो मतलब यह आपको दो जो आपकी preferences है कि आप किसको swipe कर रहे है right किसको कर रहे है swipe left उसके basis पे यह आपको predict करेगा कि भया यह जो profiles है यह शायद आपके लिए interesting हो सकते हैं और ऐसे में अगर आप रिंडर्यूस करते हैं बताना जरूर नीचे comments में दोस्तों यहाँ जो अगला update है वो निकल के आता है Amazon की दरफ से और यहाँ पे जो Amazon दोस्तों planning करता है कि करने वाला है drone से delivery तो वहाँ पे दोस्तों एक और यहाँ पे Amazon ने अपना अभी patent लिया है जहाँ पे planning कुछ ऐसी है कि in case of any emergency अगर कुछ भी problem आती है तो यहाँ पे वो जो drone है वो self-destruct हो पाएगा मतलब वो आपने देखा करने कहीं पे जा रहा है और अगर कुछ भी पंगा होता है तो जो drone है वो अपने आप self-destruct हो जाएगा जिससे वो आस-पास किसी और को भी नुकसान ना पहुचाए तो यह बड़ा cool concept है देखते हैं कि actual में drone deliveries कब तक आती है market में दोस्तों यहाँ पे जो अगला update निकल के आ जिनके पास में अधार कार्ड ही नहीं है तो उनके दोस्तों यहाँ पे कुछ अलग steps आ गए हैं जहाँ पे आप website से link कर सकते हैं और जो date है वो है फिलाल 1 January की तो देखते हैं कि यह काम कैसे करेगा हलां कि मेरे पास में अधार कार्ड तो है लेकिन time नहीं मिलता है तो अभी यहाँ पे दोस्तों यह शायद आपको अगले आइफोन में देखने को मिल सकता है इसके अलावा शायद कोई और company भी इसको use कर पाएगी हाला कि अपल अगो शायगर चल रहा था यहाँ पे BOE के साथ में तो क्या पता अभी क्योंकि दोस्तों जो जो BOE वगर है वो बनाते ह लेकिन यहाँ पे दोस्तों यह अभी OLED टेक्लोजियों काम में ले रहे हैं हाला कि Samsung है बहुत बड़ा प्लेयर है लेकिन यहाँ पे definitely दोस्तों Samsung सस्ता पढ़ने वाला है Apple को तो क्या पता Apple BOE के स्क्रीन को जो की है 6.18 इंचिस का काम में ले अपने आने वाले अगले iPhone में जो आईफोन X1 या फिर iPhone XX मुझे बताना जरूर नीचे कॉमेंट्स में दोस्तों यहाँ पर आप देट है वो निगल गया थे एक बहुत ही कमाल की रिसेर्च को लेकिन आप दोस्तों डेवलप किया गया है Ultra Sound Needles को जो की काम नहींगी दोस्तों Surgery के दोरान और यहाँ पर Minimal Invasion म यहाँ पर एक दम बारीकी से घुसके सारे काम कर पाओगे विकॉज आपको जादा कुछ बड़ा कट लगाने की ज़रूरत नहीं है आप उस सुई के अंदर से ही देख पा रहे हो कि बॉड़ी के अंदर क्या सही है क्या नहीं है तो वो दोस्तों काम यहाँ पर आगया है औ और यहाँ पर आप टीशू को डिरेक्ली मॉनिटर कर पाओगे बाहर से ही यह जो कंसेप्ट है यह अच्छी चीज़ है और आगे चलके भाई आप मशीन करेंगे ऑपरेशन के इंसान लेकिन इतना जान लो कि ऑपरेशन की तो सक्सेस रेट है वो बढ़ने वाली है डेफिन अगले इतना ही दोस्तों जय हैंद वंदे मातरम